हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं गौरव आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल gouravedumantra में। अगर आप पहली बार इस यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि इस चैनल पे you can make your concept more clear.
और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Empty set. सबसे पहले आपके पास बेटा Empty set क्या आता है, चलिए बताते हैं आपको बच्चे। द Empty set, और इसे नल सेट भी बोलते हैं बेटा, और इसे the void set भी बोलते हैं, वॉइड सेट। तीनों का मीनिंग सेम ही है बेटा, नल सेट, Empty set और वॉइड सेट। ये सेट होता है क्या बेटा? अ सेट, ये वो सेट होता है which does not, does not contain any element. वो सेट जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट ना हो उसे कहते हैं Empty set भी कह देते हैं बेटा, नल सेट भी कह देते हैं, या फिर वॉइड सेट भी कह देते हैं। उसके बाद आता है बेटा, इसको लिखते कैसे हैं। इसको बेटा लिखने के दो सिंबल हैं, एक तो ये सिंबल है बेटा फाई, इसको बोलते हैं फाई, और दूसरा और, या फिर आप अकेले ब्रैकेट भी डाल सकते हो इसी तरह से ब्रैकेट, बट उसके अंदर आपने कुछ नहीं लिखना। तो ये क्या हो गया बेटा, Empty set, यानी वो सेट जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट ना हो। जैसे एग्जांपल के तौर पर हम बता देते हैं आपको, मान लीजिए एग्जांपल, ठीक है, मान लीजिए कोई ए सेट है, x one is less than x, x is less than two, और उसके बाद कहता है x is a natural number. कहता है आप वो नेचुरल नंबर बताइए जो वन से बड़ा हो और टू से छोटा हो। और आप जानते हैं बेटा नेचुरल नंबर कोई भी ऐसा पॉसिबल नहीं है जो वन से बड़ा हो और टू से छोटा हो। इसका मतलब ये सेट क्या हो गया बेटा, Empty set हो गया, यानी this set is empty set, इसे फाइव लिख दिया। और आपने ध्यान रखना है इसके ऊपर ब्रैकेट आपने नहीं डालनी, ये एक ऐसा सेट है जिसके ऊपर आप ब्रैकेट नहीं डालते, ठीक है। उसके बाद एक और एग्जांपल दे देते हैं आपको ताकि आपको अच्छे से पता चल जाए, ठीक है। मान लीजिए आपके पास है सी, कोई सेट ले लिया, x, x is an even prime number, कोई इवन प्राइम नंबर है ग्रेटर देन टू, ठीक है। कहता है x is even prime number and greater than two, कहता है वो प्राइम नंबर जो दो से बड़ा हो। और आपको पता ही बेटा ऐसा कोई भी प्राइम नंबर नहीं है जो इवन भी हो और दो से बड़ा भी हो, बट इसका मतलब कि एक दो ही ऐसा नंबर है जो प्राइम भी है और इवन भी है। तो ये भी सेट क्या होगा बेटा आपके पास, Empty set. तो इससे बेटा हमें पता चला कि Empty set क्या होता है, वो सेट जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता। इसके बाद बेटा आगे आता है finite set and infinite set.
Finite set और Infinite sets. जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है बेटा, Finite sets का मतलब कि वो सेट जिसके अंदर हम एलिमेंट्स की कलेक्शन कर सकें, यानी एलिमेंट्स को हम काउंट कर सकें। कलेक्शन का मतलब काउंट कर सकें। मान लीजिए आपके पास ए सेट है जिसके अंदर एलिमेंट है 1 2 3 4 5 6। अब इसके अंदर हम एलिमेंट क्या कर सकते हैं बेटा, काउंट कर सकते हैं। अगर एलिमेंट काउंट कर सकते हैं तो ये सेट कौन से हो गया, Finite sets हो गया। अगर मान लीजिए आपके पास कोई Infinite sets है, जैसे हो गया ए कोई सेट ले लिया सेट ऑफ नेचुरल नंबर, तो ये क्या आ जाएगा Infinite. तो उसको हम कैसे लिखेंगे, 1 2 3 4 5। ये क्या सेट ऑफ नेचुरल, ऐसे ऐसे डैश डैश डाल देंगे। डैश का मतलब है अप टू इन्फिनिटी। तो ये कौन सा सेट हो गया, Infinite sets. ये कौन सा सेट हो गया, Infinite sets. इसका मतलब Finite sets बेटा वो हो गया जिसके अंदर हम एलिमेंट काउंट कर सकें। Infinite sets वो हो गया जिसके अंदर हम एलिमेंट काउंट ना कर सकें। जैसे सेट ऑफ होल नंबर हो गया, सेट ऑफ प्राइम नंबर हो गया, ये भी दोनों के Infinite sets. ठीक है बेटा, उसके बाद आता है कि जो ऑल Infinite sets, एक आपने ये चीज नोट करनी है, ये ज़्यादातर बच्चों को पता नहीं होता। All infinite sets can not be, can not be described in the roster form, in the roster form. कहता है जितने भी आपके पास Infinite sets हैं, ठीक है, उनमें से कईयों को तो हम रोस्टर फॉर्म में लिख रहे हैं, जैसे ऊपर हमने नेचुरल नंबर लिख दिया, प्राइम नंबर लिख सकते हैं, और आपके पास और क्या है बेटा, इसी तरह होल नंबर लिख सकते हैं। बट कहता है कि हम बट सारे के सारे Infinite sets है उनको रोस्टर फॉर्म में नहीं लिख सकते। जैसा कि एग्जांपल के तौर पर बता देते हैं, set of, set of real number, set of real number. अब देखो सेट ऑफ रियल नंबर आपके पास क्या है, Infinite sets है, बट इसको हम रोस्टर फॉर्म में नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते बेटा? क्योंकि elements of this set do not follow any particular pattern, कि इसके अंदर जितने भी एलिमेंट हैं वो कोई एक स्पेशल पैटर्न फॉलो नहीं कर रहे। क्यों नहीं लिख सकते? Because, हम कारण लिख देते हैं, because the elements, the elements of this set do not follow, यानी कोई पैटर्न फॉलो नहीं करते, एनी पर्टिकुलर पैटर्न।
कि ये कोई पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो नहीं करते, इसलिए हम इसको रोस्टर फॉर्म में नहीं लिख सकते। ये तो हो गया था बेटा आपके पास Empty Set, Finite Set और Infinite Set. साथ साथ बेटा पढ़ते रहिए, अगर जहां से ना पता चले आप वीडियो स्टॉप करके देखते रहिए। इसके बेस पर हम आपको एक दो क्वेश्चन भी करा देते हैं कि कौन सा सेट आपके पास Finite है, कौन सा Infinite है। मान लीजिए एग्जांपल के तौर पर हमने एक सेट ले लिया x, x belongs to N, N का मतलब हो गया बेटा natural number, and x minus one, x minus two is equal to zero. अब ये सेट हमने बताना है, इसको नाम ले लिया हमने बी, कि ये सेट अब हमने बताना है कि ये कौन सा Finite है या Infinite है या फिर Empty Set है। ठीक है, Empty Set भी आपके पास क्या होता है, Finite ही होता है, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट क्या होते हैं, जीरो, यानी उसमें कोई एलिमेंट नहीं होता। ठीक है, अब देखिए अगर इसको आप सोल्व करोगे, x की वैल्यू क्या आएगी वन और x की वैल्यू क्या आएगी टू, और दोनों के दोनों के नेचुरल नंबर, यानी बी सेट में कौन कौन से एलिमेंट आएंगे आपके पास, एक वन आ जाएगा और दूसरा टू। तो इसके में नंबर ऑफ एलिमेंट क्या हो रहे हैं बेटा, काउंट हो रहे हैं, यानी आप गिन सकते हो। अगर आप गिन सकते हो तो ये कौन सा सेट हो गया, Finite. कौन सा हो गया बेटा, Finite. उसके बाद एक और एग्जांपल ले लेते हैं बेटा। मान लीजिए हमने एक सी सेट लिया, उसके अंदर लिख दिया x where x belongs to, फिर उसी तरह बेटा natural number and x square is equal to four. ठीक है, अब x square is equal to क्या आ गया, फोर। अब देखिए जब x की वैल्यू आप क्या क्या ले सकते हो बेटा, x की वैल्यू आप बेटा आप टू भी ले सकते हो और माइनस टू भी ले सकते हो, यानी यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, टू भी आएगी और माइनस टू। बट यहाँ पर क्या है हमारे पास नेचुरल नंबर और माइनस टू नेचुरल नंबर नहीं होता है। इसका मतलब इस सेट के अंदर कौन से एलिमेंट आएंगे बेटा, ओनली टू, यानी अगर ओनली टू है तो इसका मतलब इसके नंबर ऑफ एलिमेंट हम काउंट कर सकते हैं, यानी नंबर ऑफ एलिमेंट कितने इसके अंदर वन। तो ये सेट आपके पास क्या होगा, Finite Set. तो बेटा इसी तरह आप कर, काउंट कर लोगे कौन सा सेट Finite है, कौन सा सेट Infinite है और कौन सा सेट एम्प्टी है। चलिए इसके आगे हम बताते हैं आपको इक्वल सेट कि इक्वल सेट आपके पास कौन से होते हैं। Equal sets, ठीक है, इक्वल सेट आपके पास कौन से होते हैं। कहता है दो सेट्स ए और बी हैं आपके पास, मान लीजिए ए सेट है दूसरा बी सेट है। कहता है इन दोनों को हम इक्वल कहेंगे। कब इक्वल करेंगे, इफ दे हैव एग्जैक्टली, ये बेटा शब्द का अपने स्पेशली ध्यान रखना है, exactly the same number of elements, same number of elements and elements also.
They have same, they have exactly the same number of elements and elements also. इसका ये मीनिंग है बेटा कि जो दो सेट हैं और उसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट भी सेम होना चाहिए, यानी अगर ए सेट है उसके अंदर फोर एलिमेंट है तो बी के अंदर भी आपके पास फोर एलिमेंट होने चाहिए और दोनों के दोनों सेम होने चाहिए। या फिर आप छोटी भाषा में ऐसे बोल सकते हो, कहते हैं दो सेट इक्वल है if they have exactly the same elements, यानी उन दोनों सेट के अंदर एग्जैक्टली सेम एलिमेंट होने चाहिए। पोजीशन आगे पीछे हो सकती है। मान लीजिए हमने जैसे ये सेट लिख दिया बेटा, इधर लिख देते हैं आपको, मान लीजिए ए सेट है उसके अंदर हमने लिख दिया वन थ्री फाइव सिक्स, दूसरा बच्चा वो बी सेट लिख देता है, क्या लिख देता है बेटा, सिक्स फाइव वन और थ्री। अब ये दोनों सेट क्या है बेटा, इक्वल है, ए सेट और बी सेट दोनों क्या है इक्वल, क्योंकि इन दोनों के अंदर एग्जैक्टली सेम एलिमेंट है। या फिर दूसरी भाषा में कह सकते हो ए सेट में चार एलिमेंट है, बी में भी चार एलिमेंट है और एलिमेंट्स आल्सो सेम, यानी एलिमेंट भी सेम है, इसमें वन है, इसमें वन, इसमें थ्री, थ्री फाइव फाइव सिक्स सिक्स। इसका मतलब A and B are equal sets, कि दोनों आपस में क्या है, equal sets हैं। तो ये थी बेटा आपके पास डेफिनेशन की इक्वल सेट की। इक्वल सेट के ऊपर बेटा एक हम नोट भी बता देते हैं, उसका भी आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। वो नोट आपके पास क्या है बेटा, मान लीजिए कोई बच्चा है उसने ए सेट लिख दिया आपके पास वन टू और थ्री, दूसरा बच्चा है उसने बी सेट लिख दिया आपके पास टू टू वन थ्री थ्री। अब देखिए ये भी दोनों एलिमेंट सेट्स क्या हैं, इक्वल हैं, क्योंकि हमने सेट की डेफिनेशन में आपके बताया था कि सेट के अंदर रेपिटेशन अलाउ नहीं होती है। अगर सेट के अंदर दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट है उनको सिंगल ही काउंट करेंगे। अब अगर देखोगे ए के अंदर कौन कौन सा एलिमेंट है, वन टू थ्री। अब बी के अंदर क्या है, ये दो बारी है, इसको हम सिंगल ही काउंट करेंगे, यानी टू ही मानेंगे। ये फिर वन आ गया, थ्री फिर दो बारी आ रहा है, इसको भी दो, इसका मतलब ये भी दोनों सेट क्या है, इक्वल है, ये भी दोनों सेट क्या है, इक्वल। क्योंकि जो बेसिक डेफिनेशन थी सेट की उसके अंदर आपके पास क्या था कि सेट के अंदर दो एक एलिमेंट को दो या दो से ज़्यादा बारी नहीं लिख सकते। तो बेटा ये था आपके पास इक्वल सेट और उसके ऊपर नोट कि ज़्यादातर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इस सेट में आपके पास ये वाले सेट में तीन एलिमेंट है, इस सेट में पांच है, ऐसा नहीं है बेटा, इस सेट में भी तीन एलिमेंट है, इस सेट में भी तीन एलिमेंट है, क्योंकि इस सेट में रिपीट हो रहे हैं तो इसको सिंगल काउंट करेंगे, यानी इन दोनों को एक काउंट करेंगे, इन तीनों को भी एक काउंट करेंगे और एक वन हो गया, इसमें भी तीन एलिमेंट, इसमें भी तीन एलिमेंट। चलिए बेटा इसी के ऊपर एक क्वेश्चन कर लेते हैं इक्वल सेट्स के ऊपर। कहता find The pairs of equal sets, आपने Equal sets के पेयर बताने कौन कौन सा बेटा। हाँ, पहला सेट आपके पास ए जिसमें आपके पास जीरो एलिमेंट है, दूसरा सेट आपके पास B x where x is greater than fifteen and x is less than five, तीसरा सी सेट है आपके पास बेटा x where x minus five is equal to zero, उसके बाद डी सेट है बेटा आपके पास x where x square is equal to twenty five, उसके बाद ई सेट है बेटा आपके पास x, x is an integral, ये इंटीग्रल है बेटा, integral positive root, integral positive root of the equation, of the equation x square minus two x minus fifteen is equal to zero. कहता है इन पांचों में से बताओ कौन से सेट आपस में Equal sets हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनको सोल्व करेंगे ताकि हमें पता चले कौन से सेट में कौन सा एलिमेंट है। ए सेट में हमें पता ही है बेटा जीरो एलिमेंट है। बी देखिए सेट बी क्या कह रहा है, कहता है x greater than fifteen and x less than five, greater than fifteen और लेस देन फाइव, ऐसा तो कुछ पॉसिबल हो ही नहीं सकता है कि वो नंबर जो पंद्रह से बड़ा भी हो और फाइव से छोटा भी हो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब ए सेट आ गया हमारे पास जीरो और बी सेट हमारे पास क्या आ गया, Empty set. उसके बाद सी सेट करिए बेटा, सी सेट को जब सोल्व करोगे फाइव उधर चल जाएगा तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा आपके पास फाइव। इसका मतलब जो सी सेट है उसके अंदर एलिमेंट कौन सा आएगा बेटा फाइव, ओनली फाइव। उसके बाद डी सेट करोगे, डी में जब एक्स की वैल्यू फाइव लोगे तब भी ट्वेंटी फाइव आएगा, जब माइनस फाइव लोगे तब भी ट्वेंटी फाइव आएगा, क्योंकि आपको पता ही बेटा माइनस फाइव का स्केयर भी कितना आता है ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से बेटा डी में कौन कौन से एलिमेंट आएंगे, माइनस फाइव और फाइव। उसके बाद बचा बेटा आपके पास ई। अब ई में क्या करा, कहता इंटीग्रल पॉजिटिव रूट किसके, पहले इसको सोल्व करिए, x square minus two x minus fifteen is equal to zero. पहले हम इसको सोल्व करते हैं ताकि हमें पता चल जाए। पहले इसकी मिडल टर्म ब्रेक करेंगे, एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर कितना आएगा बेटा माइनस फाइव एक्स और साथ में क्या आएगा plus two plus three x minus fifteen is equal to zero, क्योंकि फाइव थ्री का कितना आएगा फिफ्टीन, दोनों को माइनस करेंगे तो टू एक्स, एक्स हमने बाहर ले लिया एक्स माइनस फाइव, फिर इसमें से हमने थ्री बाहर ले लिया, अंदर क्या बचेगा x minus five equal to zero. तो यहाँ से क्या आएगा बेटा एक्स प्लस थ्री और क्या आएगा x minus five is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी बेटा, एक माइनस थ्री आएगी और एक की एक्स की वैल्यू क्या आएगी फाइव। बट क्वेश्चन में उसने क्या है पॉजिटिव, इसको स्पेशली आपने ध्यान देना है कौन सा है पॉजिटिव रूट। अब देखिए ये कौन सा रूट आया नेगेटिव, इसको नहीं लेंगे। पॉजिटिव कौन सा है फाइव, तो इसके ले लेंगे हम। तो इसका मतलब ई सेट में कौन सा एलिमेंट आ गया बेटा ओनली फाइव। अब आप बहुत आसानी से देख सकते हो कौन से दो सेट इक्वल हैं, ई और सी। देयरफॉर ई और सी दोनों सेट के आगे आपके पास इक्वल कीजिए, दोनों सेट आपके बस में क्या है इक्वल। तो बेटा यही था आपके पास आज का लेक्चर। बस आप पढ़ते रहिए और ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए। और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको नेक्स्ट एक्सरसाइज के सोल्यूशन कराएंगे, यानी आपकी exercise 1.2। Thank you, thank you very much.